एवरीवन, तो आज हम आपके अपने English Baba चैनल में पढ़ने वाले हैं cbse class 10th का एक नया टॉपिक जो इसी साल जुड़ा है, उसका नाम है analytical paragraph. और मैं आपको ये बताऊँ कि analytical paragraph होता क्या है, उससे पहले आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो है ये, ये देखिए, आ, 4, write an analytical paragraph on the basis of the given map, chart, report, line, graph, E T C in about 150 to 200 words. ठीक है, इस बार आपके writing section में analytical paragraph जुड़ चुका है और आप नीचे देख भी रहे होगे ये 10 नंबर का आने वाला है। ठीक है, बस यही दिखाना था क्योंकि मुझे पता है जब तक मैं आपको ये नहीं दिखाऊंगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है और 10 नंबर का है तब तक आप ध्यान नहीं दोगे। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं कि analytical paragraph होता क्या है। देखो analytical paragraph में क्या होगा ना, आपको एक क्या नाम है, कोई ग्राफ, कोई टेबल, कोई चार्ट, कुछ ऐ-, ऐ-, ऐसा दिया होगा जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखा है। देखो यहाँ पे this form of writing is use to interpret the facts, है ना, फैक्ट्स आपको दे देगा, वो टेबल की फॉर्म में हो सकते हैं, ग्राफ की फॉर्म में हो सकते हैं या चार्ट की फॉर्म में हो सकते हैं। ठीक है, इसमें क्या होगा, आपको विजुअल स्टिमुलस दिया जाएगा। विजुअल का मतलब ये दिखाया जाएगा इस तरह से। ठीक है, उसके बाद it requires an analysis and comparison of the given facts and drawing conclusion based on the given data. मतलब जो डेटा ये आपको देगा उसके बेस पे आपको कंपैरिजन और अपना कंक्लूजन देना है। मतलब वो ही चीज़ जो इसने डेटा की फॉर्म में, चार्ट की फॉर्म में या टेबल की फॉर्म में दिखा रखा है आपको, उसे आपने तीन मेन पॉइंट्स के अंदर लिखना है। और वो तीन मेन पॉइंट्स कौन-कौन से हैं? पहला पॉइंट रहेगा आपका इंट्रोडक्शन, दूसरा पॉइंट रहेगा आपका बॉडी, और लास्ट में ओवरव्यू या जिसे कंक्लूजन बोलते हैं। ठीक है, मैं तो लगभग आपको शुरुआत से बताता आ रहा हूँ, जब भी कोई आप लेटर वगैरह या जब भी कोई आर्टिकल वगैरह लिखते हो तो सबसे पहले शुरुआती इंट्रोडक्शन पार्ट लिखो, बॉडी लिखो और लास्ट में कंक्लूजन लिख दो। अब आप पूछोगे सर ये बताओ कि एक्चुअली क्वेश्चन कैसा आएगा, तो देखो एक मैंने क्वेश्चन का फॉर्मेट दे दिया है आपके लिए। The graph below gives information about changes in the birth and de-, death rates. एक ग्राफ दे दिया इसने जिसमें आपको चेंजेस बता रहा है कि बर्थ और डेथ रेट, रेट में अंतर। देखो किस तरह का ग्राफ, इस तरह का। जो ज़्यादा डार्क वाली लाइन है ऊपर वाली, अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो तो, तो ये तो है बर्थ की लाइन और नीचे वाली ये लाइन है डेथ की। ठीक है, इसने ये आपको ग्राफ दे दिया। In New Zealand between 1901 and 2101, और इस ग्राफ, ये जो ग्राफ दिया है बर्थ रेट का और डेथ रेट का, वो कहाँ का दिया है? न्यूजीलैंड का, जिसमें 1901, देख रहे हो 1901 से शुरुआत होके 2101 तक का इसने रिकॉर्ड आपको दे दिया। ठीक है जी। Summarise the information by selecting and reporting the main features. आपको क्या करना है, ये जो इन्फॉर्मेशन इसने आपको डेटा की फॉर्म में दिया है, ठीक है, एक ग्राफ की फॉर्म में दिया है, इसे आपको समराइज फॉर्म में लिखना है, वर्ड्स की फॉर्म में लिखना है। ठीक है, and make the comparison where relevant, और जहां जहां रेलिवेंट लगे वहां पे आपको कंपैरिजन करना है। अब कंपैरिजन किस में करोगे, बर्थ रेट में और डेथ रेट में। तो सबसे पहले हम लिखते हैं भैया इंट्रोडक्शन, ठीक है, देख लो क्या लिखा हमने इंट्रोडक्शन में, the graph shows changes in the birth and death rates in New Zealand. दिखा रहा है, चेंजेस दिखा रहा है बर्थ रेट में और डेथ रेट में, नहीं आ रहा समझ में। देखो ये रहा बर्थ रेट और ये रहा डेथ रेट, इसमें अंतर दिखा रहा है, ठीक है जी। इन न्यूजीलैंड सिंस 1901, कब से दिखा रहा है, 1901 से, हाँ जी बिल्कुल सही बात है। एंड फोरकास्ट ट्रेंड स्टेप अंटिल 2101, और कहाँ तक दिखा रहा है, 2101 तक दिखा रहा है। अब आपको मैं एक बात बताने वाला हूं, अगर आपको पूरे 10 के 10 नंबर चाहिए तो ध्यान रखना, जब भी आप इंट्रोडक्शन लिखो कोशिश करना कि इंट्रोडक्शन केवल एक या दो लाइन में खत्म हो जाए, यानी शॉर्ट से शॉर्ट रखना है। दूसरा, अगर आप देख रहे हो भले से इसमें आपको 3 लाइन दिखाई दे रही होंगी, लेकिन पूरे के पूरे, अ, इंट्रोडक्शन में मैंने केवल एक सेंटेंस लिखा है, यानी कि अगर मुझे फुल स्टॉप लगाना है तो मैं 2101 के बाद लगा सकता हूं। तो समझ में आ गई, ये मेरी टिप नंबर 1 थी, introduction must be very short, ठीक है जी। फिर हमने क्या बताया था, बॉडी पार्ट, यहाँ पे मैंने डाल दिया है try to write introduction in one sentence में लिखना है। अब बॉडी पैराग्राफ 1, ठीक है। अब आप कहोगे सर आपने जो यहाँ पे बताया था कि 3 पार्ट में लिखना है, ए ये रहा इंट्रोडक्शन, बॉडी और ओवरव्यू, इसमें आपने ये तो नहीं बताया था बॉडी पैराग्राफ 1 या बॉडी पैराग्राफ 2। देखो अब हमें जो डेटा मिला है ना यार, वो मिला है बर्थ रेट का और डेथ रेट का, तो यानी दो डेटा मिले हैं। तो हम ऐसा करते हैं जो बॉडी है उसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, एक बर्थ के लिए और एक डेथ के लिए। समझ आ रही है बात। अब सबसे पहले हम लिख देते हैं बर्थ के बारे में। Between 1901 and the 2041 the birth rate has been consistently higher than death rate. 1901 से लेके 2041 तक जो बर्थ रेट रहा है वो कंसिस्टेंटली हायर रहा है डेथ रेट से। देख लेते हैं ऐसा है या नहीं है। देखो 1901 से शुरुआत हुई, अब आप यहां देखो 2041 पे अगर आप आओ ए यहां तक, ठीक है, आगे अब आप देखो जो बर्थ रेट है वो डेथ रेट से हायर चल रहा है या नहीं चल रहा, और कहां तक, लगभग 2041 तक। यस या नो, आ रही है इतनी बात समझ में? आगे बढ़ रहा हूं। अब हमने क्या लिखा जी, it stood at the twenty twenty thousand at the start of this period. मतलब जो बर्थ रेट है जब शुरुआत हुई उसकी तो 20,000 से शुरुआत हुई। देख लेते हैं भाई साहब 20,000 से शुरुआत हुई या नहीं। तो देख रहे हो जो ज़्यादा गहरी लाइन है काली वाली बर्थ लाइन की 20। अब तुम कहोगे सर यहाँ तो 20 लिख रहा है, 20,000 तो लिख ही नहीं रहा। अरे आप साइड में देखो इधर बर्थ एंड डेथ देखो थाउजेंड्स में लिखा रहा, 3 जीरो बनी हुई है, इसलिए हम लगा रहे हैं वहाँ पे 20,000। ठीक है जी, I hope कि इतनी बात क्लियर हो रही है। At the start of this period and increase to a peak of 66,000 in 1961। और वो कह रहा है कि 20,000 से शुरुआत होके हाईएस्ट जो पीक लेवल पे पहुंची वो 66,000 पे पहुंचा है बर्थ रेट, और वो भी कब, 1961 में। देख लेते हैं अब आप मुझे देख के बताओ बर्थ रेट हाईएस्ट कहाँ पे है। देख रहे हो ये वाली जो लाइन है, ये, ये वाला पॉइंट, तो ये देखो 60 और 70 के बीच में है और हमें ऐसा लग रहा है कि ये 66 में होगा। और नीचे से हमने जैसे ही हम वहाँ गए ए ईयर देखा तो ये हमें मिला 1961। आई होप कि ये चीज़ आपको क्लियर हो रही होगी, ठीक है। Since then the rate has fluctuated between 65 and 50,000। Fluctuated का मतलब क्या होता है? उतार चढ़ाव। उसके बाद से ही जो रेट है वो फ्लक्चुएटेड रहा है। अब देखो इसके बाद 65 पे पहुँचने के बाद देख रहे हो ऊपर जा रहा है, नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, तो ऐसा चल रहा है कि नहीं चल रहा। अब and it is expected to decline slowly around 45,000 birth by the end of the century. अब वो कह रहा है कि लगभग लास्ट में इसमें अब डेक्लाइन, डेक्लाइन का मतलब है कमी देखी जा रही है, फॉल देखा जा रहा है। देखो फॉल देखा जा रहा है या नहीं बताओ। यहाँ पे अगर आप देख रहे हो नीचे लास्ट में तो धीरे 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 क्या है जो बर्थ रेट है वो कम हो रहा है। तो इस तरह से आपने लिख दिया बॉडी पैराग्राफ वन, और बॉडी पैराग्राफ वन में आपने क्या लिखा, बर्थ रेट के बारे में लिखा, ठीक है। चलो अब हम बात कर लेते हैं भैया बॉडी पैराग्राफ टू की। जो समझदार बच्चा वो देखते ही बता देगा इसमें किसकी बात करेंगे, डेथ रेट की बात करेंगे। चलिए, in contrast the death rate started below ten thousand. Contrast का मतलब होता है जस्ट विपरीत, उल्टा, बिल्कुल। भाई वो ट्वेंटी थाउजेंड से शुरू हुआ था और ये टेन थाउजेंड से, देख लो हो रहा है कि नहीं। हल्की वाली लाइन जो लाइट ग्रे है दस हज़ार से भी नीचे से शुरू हुआ, ठीक है। And has increase steadily until the present time. और अगर आप देख रहे हो कि भाई साहब जो डेथ रेट है वो बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है। This increase is expected to be more rapid between two thousand twenty, uh, 2021 and 2051. अब ये कह रहा है ये बढ़ा तो है लेकिन 2021 से लेके और 2051 तक तो भाई साहब बहुत रैपिड यानी बहुत तेज़ी से बढ़ा है। देखो यहाँ पे ये चीज़ देखो, ए, ये ग्राफ यहाँ से सीधे बिल्कुल ऊपर गया और नीचे अगर आप ईयर देखोगे तो अब आप देखो 2021 से लगभग 2051 तक ये सीधा बहुत ज़बरदस्त तेज़ी से बढ़ा है। क्या? डेथ रेट यानी मरने वालों की संख्या। When the rate will probably level off at around 60,000 before dropping slightly in 2101. अब आप यहाँ देखो ऊपर जाके लास्ट में, यहाँ लास्ट में देखो लाइन ना ऊपर जाने के बाद ये देखो सीधी सी हो गई है कुछ कुछ, यानी कि लेवल हो गया है, लेवल लगभग साठ हजार के करीब। और लास्ट में जाके अगर आप लास्ट में देख रहे हो तो नीचे की तरफ मुड़ रहा है, यानी कि थोड़ा सा डेक्लाइन हुआ है, यानी कि कमी आई है मरने वाले लोगों की संख्या में। इतनी बात क्लियर है। अब कंक्लूजन देख लो, कंक्लूजन में क्या लिखोगे। Overall these opposing trends mean that the death rate will probably overtake the birth rate in around 2041। क्या कह रहा है, जो ये जो अपोजिंग ट्रेंड है बर्थ का और डेथ का 2041 में उल्टा हो जाएगा, यानी कि जो डेथ रेट है वो ज़्यादा हो जाएगा और बर्थ रेट है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। आप देखो 2041 में गए तो यहाँ पे क्या होने लगा, जो डेथ रेट है वो ऊपर है और बर्थ रेट नीचे है, यही वाली बात हमने लिख दी। तो इसका मतलब क्या है कि हमने कोई बात अपनी तरफ से नहीं बनाई, हमने सारी की सारी बातें किसके हिसाब से कह रहे हैं, डेटा के हिसाब से। And the large gap between two levels will be reversed in the later part of this century. Reverse का मतलब होता है उल-, उलट जाना। देखो शुरुआत में अगर हम देखें तो बर्थ रेट ज़्यादा था, ठीक है, लेकिन वो कह रहा है कि अगर इस सेंचुरी के लास्ट तक होते होते ये जो गैप है ये बिल्कुल रिवर्स हो जाएगा। अब आप देखो हो गया या नहीं हो रहा, शुरुआत हुई थी बर्थ रेट ज़्यादा था और डेथ रेट कम था, लेकिन लास्ट में अगर आपको दिखाई दे रहा है तो बर्थ रेट कम है और डेथ रेट ज़्यादा है। तो समझ में आ गया। सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन लिखो, उसके बाद पैराग्राफ लिखो यानी बॉडी लिखो, अगर दो डेटा है तो दो आपने दे दिए, उसके बाद आपने कंक्लूजन दे दिया। देखो जैसा मैंने कहा था इंट्रोडक्शन भी आप छोटा सा लिखना, उसी तरह से कंक्लूजन भी छोटा सा लिखना, ठीक है। अब मैं आपको कुछ ऐसे वर्ड्स बताने वाला हूं, अगर उन वर्ड्स का आप यूजुअली इस्तेमाल करोगे analytical paragraph लिखते वक्त तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। जैसे देखो मैंने शुरुआत करी बिटवीन, क्योंकि जब कंपैरिजन करोगे तो बिटवीन वर्ड का यूज़ कर सकते हो, प्रेजेंट डे का यूज़ कर सकते हो, कंसिस्टेंटली मतलब लगातार का यूज़ कर सकते हो, पीरियड, इंक्रीज्ड बढ़ा, पीक पे पहुंच गया था, ठीक है, फ्लक्चुएटेड मतलब उतार चढ़ाव। तो ये वाले वर्ड्स इन्हें आप या तो कॉपी में लिख लेना या स्क्रीनशॉट ले लेना, ये आपको बहुत ज़्यादा डेकलाइन मतलब कमी आई, सेंचुरी मतलब इस सदी में। और अगर मैं बॉडी पैराग्राफ टू में जैसे मैंने एक वर्ड दिया इन कॉन्ट्रास्ट, जस्ट उलट, ठीक है, एक वर्ड दिया हमने स्टेडली, स्टेडली मीन्स लगातार, ठीक है, और फिर हमने एक वर्ड दिया रैपिड, ठीक है, लगातार, प्रोबेबली मीन्स शायद, ड्रॉपिंग स्लाइटली मीन्स धीरे धीरे कम होना। तो इस तरह की वोकेबलरी अगर आप analytical paragraph लिखते वक्त यूज़ करते हो तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आई होप कि मैंने जिस तरह से आपको analytical paragraph समझाया है आपको बहुत पसंद आएगा। और अभी तक यूट्यूब पे ये है नहीं, शायद अभी तक आपके स्कूल वालों ने भी नहीं पढ़ाया होगा, तो इसे प्लीज़ प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि जितने दोस्तों तक शेयर कर सकते हो शेयर जरूर कर देना। मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो तो मेरा नंबर लिख लो eight zero five nine zero four double one four five, अस्सी पाँच सौ नब्बे चार सौ ग्यारह पैंतालीस। English Baba चैनल पे पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और एक बात और, हम इंग्लिश के साथ साथ English Baba चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इकोनॉमिक्स और जियोग्राफी ये सब पढ़ा रहे हैं, एसएसटी वगैरह, जो भी टॉपिक आपको चाहिए। जैसे इकोनॉमिक्स का चैप्टर वन है डेवलपमेंट, अगर वो चाहिए तो यूट्यूब में सर्च बार में लिखना है development by English Baba. Geography का फर्स्ट चैप्टर है रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, अगर वो चाहिए तो लिखना है resources and development by English Baba. और अगर आपको लेटर टू गॉड के क्वेश्चन आंसर चाहिए तो लिखना है letter to God question answer by English Baba. कहने का मतलब यह है जो भी टॉपिक आप सर्च करो उस टॉपिक को लिखने के बाद आगे लिखना है बाय English Baba और आपको सब कुछ मिल जाएगा।